तो बच्चों पिछले सेशन में हम लोगों ने ALKYNES में डिस्कशन अपना कंप्लीट किया था, कंप्लीट किया था <clears throat> till the idea of acidic character of ALKYNES। ठीक है, एसिडिक कैरेक्टर ऑफ ALKYNES की हमने बात की थी, जहां पर मैंने आपको ये सिखाया था और आई एम प्रीटी श्योर ये सबको याद होगा, फिर से रिवाइज कर लो कि ALKYNES जो है वो ALKANES और ALKENES के कंपैरिजन में ज्यादा एसिडिक कैरेक्टर दिखाते हैं, राइट, यानी कि वो बेस के साथ रिएक्ट करते हैं। And the reason for that was कि ALKYNES का जो कार्बन एटम है वो sp हाइब्रिडाइज्ड होता है। कैसा हाइब्रिडाइज्ड होता है? sp हाइब्रिडाइज्ड होता है, यानी कि उसमें s कैरेक्टर कितना परसेंट होता है बच्चों? उसमें s कैरेक्टर होता है 50%, और जितना ज्यादा s कैरेक्टर होगा उतना ही एसिडिक कैरेक्टर भी होता है, राइट। ये हमने देखा था लास्ट टाइम, यहां तक हमने बात की थी। Now here this is what we spoke about. Now आगे हम लोग बात करते हैं रिएक्शंस ऑफ ALKYNES की। आज अभी कंटिन्यू करेंगे यहां से reactions of ALKYNES, and you will see that most of the reactions of ALKYNES now are becoming repetitive and we have already covered most of those. Okay, जैसे कि एडिशन ऑफ डाइहाइड्रोजन, यानी कि एडिशन ऑफ H2। तो यहां पर सीधा वो लोग ने रिएक्शन लिखा भी नहीं, क्या लिख दिया देखो आपके टेक्स्ट बुक में, see the method of preparation of alkenes from unsaturated HYDROCARBONS. क्या हमने ये देखा हुआ है ऑलरेडी? हमारे पास ये रिएक्शन लिखा हुआ है method of preparation of alkene में कि आपने एल्काइन लिया, उसमें हाइड्रोजन ऐड किया, पर आपको लिमिटेड एक्सटेंट तक हाइड्रोजनेशन करना है। दैट वाज इंपॉर्टेंट। आपको क्या करना था? लिमिटेड एक्सटेंट तक हाइड्रोजनेशन करना था। तो हम लोग एरो पे कौन सा कैटलिस्ट लिखते थे? तो ये चीज हम लोगों ने वहां पे कवर की थी ऑलरेडी एल्कीन्स के प्रिपरेशन में कि आप शुरू करते हो एल्काइन से, राइट, आप उसका हाइड्रोजनेशन करते हो लिमिटेड, आप उसका लिमिटेड हाइड्रोजनेशन करते हो। कैसे? जो आप हाइड्रोजन प्लैटिनम पैलेडियम या निकल में यूज कर रहे हो तो लिमिटेड एक ही स्टेप करना है आपको। अगर एल्काइन से एल्कीन पे लाके रोकना है तो you will use something that we called as the Lindlar's catalyst, जहां पर प्लैटिनम या पैलेडियम आप यूज कर रहे हो तो उसको पॉइजनिंग एजेंट या डीएक्टिवेटिंग एजेंट के साथ यूज करते हो। पॉइजनिंग या फिर डीएक्टिवेटिंग एजेंट के साथ यूज करते हो, जहां पर उसके एक्शन को कम कर दिया जाता है, राइट। तो यही रिएक्शन ऑफ एल्काइन भी हो गया, देखो इतना ही है ना, ये रहा ना इतना पार्ट रिएक्शन ऑफ एल्काइन भी हो गया कि भाई एल्काइन से आप एल्कीन बना रहे हो। कितना ये लिमिटेड हाइड्रोजनेशन हुआ या कंप्लीट हाइड्रोजनेशन हुआ?
ऑब्वियसली ये लिमिटेड हाइड्रोजनेशन, कंट्रोल्ड हाइड्रोजनेशन हुआ या लिमिटेड हाइड्रोजनेशन हुआ। और यही अगर मैं एल्काइन से डायरेक्ट एल्केन बनाता तो मैं एरो पे सिर्फ प्लेटिनम, पैलेडियम या रैनी निकल लिख देता हाइड्रोजन के साथ, वहाँ पर मैं बी ए एस ओ फोर या क्विनोलिन नहीं लिख सकता था, वहाँ पर लिंडलार्स कैटलिस्ट नहीं लिख सकते थे आप। तो डायरेक्ट एल्केन बन जाता तो वो क्या हो जाता, कंप्लीट हाइड्रोजनेशन हो जाता बच्चों, राइट। एडिशन ऑफ हैलोजेंस पे <clears throat> तो आपने ये भी देखा हुआ है कि हैलोजन हमने डायरेक्ट एल्केन में भी ऐड किया था, चेन रिएक्शन हुई थी, डायरेक्ट एल्कीन में भी ऐड किया था, तो सेम में हम लोग क्या करेंगे, डायरेक्टली एल्काइन में भी ऐड करेंगे। तो हमारे पास रिएक्शंस ऑफ ALKYNES अगर हम देखें, ये आप लिख के रखेंगे, अगर हम लोग रिएक्शंस ऑफ ALKYNES को देखते हैं तो पहला हमारे पास था कि उसके एसिडिक कैरेक्टर को प्रूव करना है, ये हमने देख लिया था, पर उसमें रिएक्शन एज सच लिखने जैसा कुछ नहीं है। एसिडिक रिएक्शन और एसिडिक कैरेक्टर को प्रूव करना है। कैसे प्रूव करना था उसको, तो रिएक्शन विद स्ट्रॉन्ग बेस। हम लोगों ने कौन सा स्ट्रॉन्ग बेस लिया था, लिथियम अमाइड लिया था, याद करो। Strong base like a very strong base के साथ में लिथियम अमाइड के साथ उसका रिएक्शन किया था। देखो यहाँ पे मार्क भी किया हुआ मैंने रेड में आपके लिए, राइट। <clears throat> ये लिख के रखेंगे सब बच्चे, एसिटिलीन लिथियम अमाइड के साथ रिएक्ट करेगा, ठीक है, वो लिथियम मोनोलिथियम इथाइनाइड देगा प्लस NH3। Hmm? <clears throat> That is step number 1. Step number 2, वापस रिएक्ट करेगा और अब इस बार डाई लिथियम इथाइनाइड देगा, क्योंकि दो हाइड्रोजन थे ना रिप्लेसेबल, तो दो बार रिप्लेस कर दिया लिथियम से। This was monolithium ethanide and this is dilithium ethynide. ऐसे हमारा एसिडिक कैरेक्टर हमने प्रूव किया बेस के साथ रिएक्शन करके। ठीक है, ये फॉर्मेलिटी के लिए लिखना था, ये लिख दो। सेकेंड है हमारा एल्काइन टू एल्कीन। ये सारे रिएक्शन रिपीट है, जैसे मैंने कहा ये मैं इसलिए लिख रहा हूं ताकि आपका रिवीजन हो जाए और कुछ नहीं। ऑलरेडी आपने यही सेम चैप्टर में पहले भी लिखे हुए हैं ये रिएक्शंस। ओके, हाइड्रोजनेशन कर रहे हैं, एरो पे क्या आएगा, पीडी विद BaSO4, ठीक है, या फिर आप डायरेक्टली एरो पे लिंडलर्स कैटलिस्ट भी लिख सकते थे, या फिर पीडी विद क्विनोलिन भी लिख सकते थे, क्विनोलिन, CaCO3, ऐसे बहुत सारे ऑप्शंस आपके पास हैं। मैकेनिज्म क्या है भाई, तो एक पाई बॉन्ड को तोड़ो, आजू बाजू एच एच को जोड़ो, बस यही हमारा तरीका था। तो C H two double bond C H two बन जाता है, है ना। लिमिटेड हाइड्रोजनेशन करना है, ये भी लिख दो यहाँ पर, क्या करना है, कंट्रोल्ड हाइड्रोजनेशन करना है आपको। और यही अगर मैं सपोज प्रोपाइन ले लूं और हाइड्रोजन लिखूं, ठीक है, और एरो पे सिर्फ निकल विद हीट ऐसे लिख दिया सपोज, ठीक है, पीडीबीएसओ4 नहीं लिखा, निकल विद हीट, या फिर सिर्फ प्लैटिनम या सिर्फ पैलेडियम ये लिखता, तो हाइड्रोजनेशन कैसा होता, कंट्रोल्ड या अनकंट्रोल्ड, कंट्रोल्ड या कंप्लीट कैसा होता, तो वहां पर कंप्लीट हाइड्रोजनेशन होता है ना। या फिर वो आपको लिंडलार्स कैटलिस्ट ऐसा लिख के भी दे देगा, तो भी आपको सेम चीज समझ लेना है कि भाई वो P D A B S four की बात कर रहा है या फिर वो पीडी विद क्विनोलिन वगैरह की ही बात कर रहा है। क्या करना है, same logic, C H two double bond C H C H three, ठीक है। ये प्रोपाइन था, ये प्रोपाइन था, तो ये प्रोपीन हो गया। ओके, तीसरा अभी जो हमने बात की कि आपका डायरेक्ट एडिशन ऑफ हैलोजन करना है, Addition of halogen, also called halogenation of alkynes. इसको हम लोग क्या बोल सकते हैं? हैलोजिनेशन ऑफ ALKYNES. तो यहां पर जरा कंपैरेटिव स्टडी कर लो आप। आपने जैसे कि एल्केन लिया था, ये रहा एल्केन, इसमें आपने डायरेक्ट हैलोजन ऐड किया था। एरो पे क्या लिखा था? एल्केन में हैलोजन ऐड करते वक्त एरो पे क्या लिखा था बच्चों? एरो पे आपने लिखा था यूवी लाइट, यूवी लाइट या फिर डिफ्यूज सनलाइट। तो क्या किया था वहां पे हमने? वहां पे एक एक करके हाइड्रोजन को रिप्लेस करते गए थे, चेन रिएक्शन हुआ था। तो ऐसे हमारा रिएक्शन कंटिन्यू होते होते एक टाइम ऐसा आया था कि सारे हाइड्रोजन रिप्लेस होके क्लोरीन बन गया था। तब हम लोग, है ना, ऐसा मैंने आपको एग्जांपल सी सी एल फोर वाला बताया था। यहाँ पे मतलब क्लोरीन एक्सेस में चाहिए, अगर एल्केन होता तो ये लिखने की जरूरत नहीं है, ये रिवाइज करा रहा हूँ, ठीक है ना। यही सेम हम लोग ने जब एल्कीन के साथ किया था तब क्या किया था बताओ? तो सी एच टू ऐसा था, सी एल टू, तब एरो पे सी सी एल फोर लिखा था, नॉन पोलर सॉल्वेंट है ये, <clears throat> राइट। और तब मैंने क्या बोला था कि भाई पाई बॉन्ड को तोड़ो, आजू बाजू सी एल सी एल को जोड़ो, तो क्या बना था? विसिनल या जमाइनल? विसिनल डाइहेलाइड बना था, राइट। ऐसा विसिनल डाइहेलाइड बन गया था, है ना। अब यही सेम चीज एल्काइन में करनी है अपने को। तो हैलोजिनेशन तो सबका ही होने वाला है, हैलोजन का एडिशन सारे HYDROCARBONS में होने वाला है। आगे हम लोग एरोमेटिक में भी देखेंगे, वहां पे भी होने वाला है। तो ये डायरेक्ट रिएक्शन बहुत ही इंपॉर्टेंट रिएक्शन है बच्चों। इसका एग्जांपल देख लो, आपके पास एसिटिलीन है, उसमें आप डायरेक्ट क्या कर रहे हो, क्लोरीन ऐड कर रहे हो। अगेन यहां पर सैचुरेटेड है कि अनसैचुरेटेड है कंपाउंड? तो बोलोगे ऑब्वियसली अनसैचुरेटेड है, तो हमारे एरो पे क्या आएगा, सी सी एल फोर आएगा। C C L four at room temperature या C C L four in dark, ऐसा लिख के आपको देगा वो एग्जाम में, ठीक है। अगर यूवी लाइट है तो इसका मतलब कि यहां पर कौन सा रिएजेंट, कौन सा अपना सबस्ट्रेट होना चाहिए था, आपका एल्केन यानी कि सैचुरेटेड सबस्ट्रेट होना चाहिए था। ये चीज ध्यान में रखो, ये कॉन्सेप्ट जो बता रहा हूं वो ध्यान में रखना है, रट्टा नहीं मारना है। फिर से समझो, सैचुरेटेड वाला रहता तो आपके पास क्लोरीन के साथ में क्या रहता, एरो पे यूवी लाइट रहता। लेकिन जब भी आप अनसैचुरेटेड वाला कर रहे हो तो आपके पास एरो पे सी सी एल फोर है, यानी कि नॉन पोलर सॉल्वेंट है, है ना। तो यहां पर क्या करना है, सेम लॉजिक अप्लाई करना है, कुछ नया रॉकेट साइंस नहीं है। क्या करना है, पाई बॉन्ड को तोड़ो, आजू बाजू सी एल सी एल को जोड़ो, तो यानी कि यहां पर आ जाएगा C H two double bond C H, sorry not C H two, C H double bond C H C L C L, है कि नहीं। इसका नाम क्या हो जाएगा, इसका नाम हो जाएगा one comma two dichloro इथीन, बरोबर है, डाइक्लोरो इथीन। तो ये डाइक्लोरो डेरिवेटिव हो गया ना बच्चों, ये क्या हो गया, डाइक्लोरो डेरिवेटिव हो गया। पर इसमें क्या और स्कोप है आपके पास हैलोजन ऐड करने का, और स्कोप है? हाँ, और भी स्कोप है, आप और हैलोजन ऐड कर सकते हो। कैसे कि भाई अभी भी एक पाई बॉन्ड बचा हुआ है ना, और पाई बॉन्ड तो वीक बॉन्ड होता है, उसको ब्रेक करो और, और, और हैलोजन ऐड करो, तो आपके पास अगर क्लोरीन दो मोल है तो मजा ही आ जाएगा। करो एडिशन, तो <clears throat> फिर क्या करेंगे, सेम चीज रिपीट करेंगे, पाई, पाई बॉन्ड को ब्रेक करो, आजू बाजू सी एल सी एल को ऐड करो, सेम लॉजिक बनाओ, तो C H single bond C L C L C L और सी एल, करेक्ट है। यानी कि अब ये क्या बन गया, one comma one comma two comma two tetra, चार हो गए ना क्लोरीन, वन पे दो बार और टू पे दो बार, तो टेट्रा क्लोरो, अब की बार इथेन है कि इथीन है, अभी ये इथेन हो गया क्योंकि सिंगल बॉन्ड हो गया, तो टेट्रा क्लोरो इथेन है ना। तो इसका ये मतलब है कि जब आप हैलोजिनेशन ऑफ एल्काइन करते हो तो आपको टेट्राक्लोरो डेरिवेटिव मिलेगा। क्या मिलेगा, टेट्राक्लोरो डेरिवेटिव, राइट। यही जब हम लोग एल्कीन के साथ कर रहे थे तो हमारे पास डाइक्लोरो डेरिवेटिव था, तो कॉमन सेंस हो गई कि भाई एल्कीन में एक पाई बॉन्ड था तो इसलिए डाइक्लोरो डेरिवेटिव मिला था, एल्काइन में दो पाई बॉन्ड थे इसलिए टेट्राक्लोरो डेरिवेटिव मिल रहा है, राइट। तो अब इसको टेक्स्ट बुक की भाषा में देख लेते हैं कि कैसे वो बोल रहा है। एडिशन ऑफ हैलोजेंस, आपके पास एल्काइन है उसमें क्लोरीन ब्रोमीन कुछ भी ऐड करो तो आपके पास टेट्रा हेलो एल्केन मिल जाएगा। अगर यही हमारे पास इथाइन जो है वो ब्रोमीन के साथ होता तो भी कार्बन टेट्राक्लोराइड लगा सकते थे, तो टेट्रा ब्रोमो इथेन मिल जाता, एक ही बात है। अब कुछ बच्चे ना इसमें गलती क्या करते हैं मालूम है कि क्लोरीन के साथ में एरो पे सी सी एल फोर लिखा और ब्रोमीन के साथ में सी बी आर फोर लिख के आ जाते हैं। नहीं भाई, सी सी एल फोर लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, कोई टेंशन नहीं है। आपको नॉन पोलर सॉल्वेंट से मतलब है, ठीक है, आपको नॉन पोलर सॉल्वेंट से मतलब है बच्चों, ठीक है। तो C C L four in dark या C C L four at room temperature is enough for you to write. I hope that is clear. बहुत ही सिंपल। यहां पर भी वो सेम रिएक्शन होगा जैसे एल्कीन्स के साथ हो रहा था, ये भी याद कर लो। एल्कीन में क्या हो रहा था, जब वो ब्रोमीन के साथ रिएक्ट किया था तो reddish brown colour of bromine disappear हुआ। क्यों डिसअपियर हुआ? क्योंकि ब्रोमीन यूज अप हो गया है ना, और ब्रोमीन यूज हो गया, इससे क्या प्रूव हुआ कि भाई जो गिवन कंपाउंड था उसमें अनसैचुरेटेड बॉन्ड प्रेजेंट था। तो क्या मैं इसको डिटेक्शन ऑफ Detection of unsaturation in the given compound बोल दूं, आंसर इज यस, है ना। तो ब्रोमीन के कलर का डिसअपियरेंस हमने एल्कीन्स में और एक ऐसा किया था, याद, याद होगा सबको, एल्कीन्स में हमने के एम एन ओ फोर यानी कि बेयर्स रिएजेंट के साथ भी किया था, जिसका कलर चला जाता है, तो बेयर्स टेस्ट बोला था उसको। तो वहां पर अनसैचुरेशन टेस्ट करने के दो तरीके थे, एक तो ब्रोमीन भी कर सकते थे, नहीं तो अल्कलाइन के एम एन ओ फोर भी कर सकते थे। यहां पर भी ब्रोमीन देखो रिपीट हो गया ऑलरेडी। अगला है हमारा एडिशन ऑफ हाइड्रोजन हैलाइड। अब addition of hydrogen halide alkene में तो इसके ऊपर पूरी थीसिस लिख दी थी हमने, ठीक है। Addition of hydrogen halide alkene में जब एच एक्स ऐड करना था तो हमने उसमें क्या देखा था, Markovnikov rule, anti Markovnikov rule, peroxide आएगा तो ऐसा इफेक्ट दिखेगा, है ना, सिमेट्रिकल होगा तो ऐसा, अनसिमेट्रिकल होगा ऐसा, अलग-अलग तरीके देखे थे, right. Similar same to same logic आपका ALKYNES में भी लगाना है, क्योंकि यहां पर भी बात तो एक्चुअली अनसैचुरेटेड कंपाउंड्स की हो रही है। यहां पर भी बात जो है वो किसकी हो रही है बच्चों, अनसैचुरेटेड कंपाउंड्स की है। तो यहां पर एडिशन ऑफ एच एक्स, यहां पर addition of H X to alkenes आपको देखना है, एल्कीन में एच एक्स का एडिशन होगा कैसे होगा। तो यहां पर भी ऑब्वियसली मार्कोनिकॉफ रूल के हिसाब से ही होने वाला है, ठीक है। सेम मार्कोनिकॉफ एंटी मार्कोनिकॉफ जो भी आपको रूल्स लगाने उसी तरीके से आपका पूरा का पूरा एडिशन फॉलो होगा। तो जरा देखते हैं पहले टेक्स्ट बुक की लैंग्वेज में वो क्या बता रहा है। देखो यहां पर, अच्छा बिकॉज दो पाई बॉन्ड है तो एच एक्स कितनी बार ऐड हो सकता है, थोड़ा सा कॉमन सेंस लगाओ। पाई बॉन्ड दो है तो एच एक्स कितनी बार ऐड होगा, ऑब्वियसली आप बोलोगे दो बार ऐड होगा भाई, जैसे क्लोरीन दो बार ऐड हुआ वैसे ही एच एक्स भी कितनी बार ऐड होगा, दो बार होगा। तो यहां पर एडिशन ऑफ एच एक्स दो स्टेप्स में हो रहा है, in both the steps it takes place according to Markovnikov's rule. H X कैसे ऐड हो रहा है, दो बार ऐड हो रहा है, और दोनों ही स्टेप्स में उसका जो एडिशन है वो कौन से रूल को फॉलो कर रहा है, तो वो बॉस वो मार्कोनिकॉफ्स रूल को फॉलो कर रहा है। आप बोलोगे ठीक है, तो यहां पर हम ऐसे शॉर्ट में लिख देते हैं कि भाई alkyne, alkyne plus two moles of H X, alkynes plus दो mole of H X is ultimately going to give you geminal dihalide. क्या देने वाला है ये, जेमाइनल डाइहलाइड। अब जरा थोड़ा सा एक पिछले सेशन की तरफ एक नजर मारते हैं कि हमने ALKYNES बनाने के टाइम पे कहीं पे जेमाइनल डाइहलाइड यूज किया था क्या? हमने क्या यूज किया था याद करो, हमने यूज किया था विसिनल डाइहलाइड। जब एल्काइन क्रिएट कर रहे थे, प्रिपेयर कर रहे थे, तो शुरुआत किससे की थी? विसिनल से की थी। शुरुआत किससे की थी?
विसिनल डायहेलाइड से की थी, और उसका दो बार डिहाइड्रोहैलोजिनेशन, यानी कि उसमें से दो बार एच एक्स निकाला था, उसमें से दो बार एच एक्स निकाला था तो एल्काइन तक पहुँचे थे। अब उल्टा करने की कोशिश कर रहे हैं हम लोग, दो स्टेप्स में दो बार एच एक्स ऐड कर रहे हैं एल्काइन में, तो हमारी एक्सपेक्टेशन थी कि हम विसिनल से शुरू किए थे तो विसिनल पे पहुँचना चाहिए, बट रियलिटी, असलियत लाइफ की ये कि बॉस कहाँ पहुँच गए, जेमाइनल पे पहुँच गए, विसिनल पे नहीं पहुँचे। And this is where the catch is, this is where slightly आप, आपको वो घुमा सकता है क्वेश्चन। क्या हो रहा है यहाँ पे, फिर से समझना बच्चों ध्यान से, क्या बोला मैंने, कहाँ से शुरुआत की थी आपने एल्काइन बनाते वक्त, विच डायलाइड, विसिनल डायलाइड। बट यही अगर आप उल्टा करने जाओगे कि एल्काइन का एच एक्स का एडिशन कर रहे हो, एल्काइन में एच एक्स का एडिशन कर रहे हो, तो क्या बनेगा, जेमाइनल बनेगा। ये जो आपके साथ होता है ना कि स्कूल में आपने पूरे साल अपनी बाजू में बैठने वाली बेचारी लड़की जो है, जो आपको बहुत बेचारी पसंद है, आप उसको हेल्प करते हो, पूरे साल उसके नोट्स बनाते हो, हाँ, उसको, अ, लैब वर्क में हेल्प करते हो, जर्नल बनाने में हेल्प करते हो, और फिर लास्ट में वो किसी और को बॉयफ्रेंड बना लेती है और आपको रक्षाबंधन पे राखी बाँध देती है। बस यही हुआ है बेचारे विसिनल के साथ में कि एल्काइन बनाते वक्त तो विसिनल ने सारी मेहनत करी, हाँ, और जब रिएक्शन का टाइम आया तो कौन लेके गया भाई, जेमाइनल लेके गया, ठीक है, जेमाइनल क्रिएट हो रहा है यहाँ पे, ठीक है। अब ये जेमाइनल क्यों क्रिएट हो रहा है, जरा मैकेनिज्म समझते हैं हम लोग। तो इसके पीछे ये रीजन है, जो जो हमने सेंटेंस मार्क किया, इसके रीजन ये है कि भाई दो स्टेप में अगर आप मार्कोनिकॉफ बैक टू बैक लगाओगे ना तो आपका जेमाइनल होगा। अच्छा, वहाँ पे हमने सेटजेफ रूल लगाया था, जब निकाल रहे एलिमिनेशन करते वक्त तो हम सेटजेफ रूल लगाते थे और एडिशन करते वक्त हम मार्कोनिकॉफ एंटी मार्कोनिकॉफ लगा सकते थे, है ना। चलो यहाँ पे एग्जाम्पल्स के साथ करेंगे, दो तीन अच्छे एग्जाम्पल के साथ में देख लेते हैं। जैसे मेरे पास अगर इथाइन है, एसिटिलीन, तो इसमें तो कोई टेंशन नहीं क्योंकि ये तो सिमेट्रिकल है फिलहाल, कोई फर्क ही नहीं पड़ता, है कि नहीं। तो इसमें अगर आप क्विकली ऐड कर लो एच सी एल, क्या ऐड कर लोगे, एच सी एल, तो क्या होगा यहाँ पे बताओ, स्टेप नंबर वन में <clears throat> मैं ऐसे यहाँ पर मेंशन कर देता हूँ कि ये स्टेप वन है, ठीक है। Even if I write small, this is small Roman for those of you don't know, बहुत बच्चों को पता नहीं था, इसको स्मॉल रोमन बोलते हैं। अगर स्मॉल रोमन लिखा या स्टेप वन ऐसा लिख दूँगा, ओके। तो यहाँ पर क्या होने वाला है कि C H two double bond C H C L ऐसा होगा। क्यों? क्योंकि भाई पाई बॉन्ड को तोड़ो, आजू बाजू एच और सी एल को जोड़ो। बिकॉज ये सिमेट्रिकल था तो मैं कहां पे एच और कहां पे क्लोरीन लगा रहा था, कोई फर्क नहीं पड़ता। अग्रीड? इसका कॉमन नेम क्या था? इसका कॉमन नेम था विनाइल क्लोराइड। ये आप लोगों को बहुत बार बता चुका हूं, ये याद रखना है। या फिर अगर मुझे IUPAC लिखना होता तो मैं लिखता क्लोरोइथीन। क्या लिखता? क्लोरोइथीन लिखता। ये बना मेरे फर्स्ट स्टेप में।
अगर आप मेरे साथ साथ जैसे जैसे मैं लिख रहा हूं वैसे वैसे लिखेंगे नहीं और रिपीट नहीं करेंगे तो आपको याद नहीं रहेगा, ट्रस्ट मी। ORGANIC की यही ब्यूटी है, वो पढ़ाते वक्त लगता है कि बहुत ईजी, हाँ अरे तो हाँ तो समझ में आ ही जा रहा है। ये रिएक्शन लिखने को दूंगा अगर अचानक अभी तो रोना निकल जाएगा। फिर सेकेंड स्टेप में वापस एच सी एल ऐड होगा, मतलब टोटल दो मोल ऐड हो गए दो बार। अब क्या होने वाला है देखो, अब ये सिमेट्रिकल है कि अनसिमेट्रिकल है, चलो ऑब्जर्व करो और बताओ। अब क्या कोई सिमेट्री दिख रही है आपको? नहीं ना। अब ये अब ये अनसिमेट्रिकल एल्कीन जैसा नहीं हो गया, यहाँ पे एक हाइड्रोजन है, यहाँ पे दो हाइड्रोजन है, देखो। तो अब तुरंत ये जो अनसिमेट्री दिख रही है, इसीलिए मार्कोनिकॉफ का रोल इसमें आ जाएगा, मार्कोनिकॉफ रूल का एप्लीकेशन इसमें आपको दिख जाएगा बच्चों, और यहीं पे कैच है इसका। तो यहां पर क्या करेंगे अपन, जब पाई बॉन्ड को ब्रेक करेंगे तो नेगेटिव पार्ट किसको देने का, मार्कोनिकॉफ क्या सिखा के गया अपने को, अपने को नेगेटिव पार्ट उसको देना है जिसके पास कम हाइड्रोजन है, और हाइड्रोजन इसको देना है जिसके पास ज्यादा हाइड्रोजन है, है ना। तो यानी कि अगर मैं मार्कोनिकॉफ रूल लगाऊं तो मेरे पास जेमाइनल बनेगा। अब आपको समझ में आया होगा कि जेमाइनल क्यों बना, जेमाइनल क्यों बना, विसिनल क्यों नहीं बना, ठीक है। ये जेमाइनल डाइहेलाइड है, इसका कॉमन नेम अगर मैं देखूं तो इथिलीडीन, क्या नाम है, इथिलीडीन डाइक्लोराइड, कॉमन नेम जेमाइनल का कॉमन नेम इथिलीडीन डाइक्लोराइड होता है। अगर IUPAC लिखना है तो बहुत ही ईजी है, IUPAC क्या होगा, वन वन डाइक्लोरो इथेन। आप दोनों में से कोई एक नाम भी लिखोगे तो भी चलेगा, कम से कम IUPAC या, अ, कॉमन दो में से एक नाम जरूर लिख देना। कॉमन नेम इथिलीडीन डाइक्लोराइड होता है और IUPAC जो है वो <clears throat> वन वन डाइक्लोरो इथेन होता है ऑफ कोर्स, ठीक है। तो ये आपका क्या हुआ, मार्कोनिकॉफ के हिसाब से आपने एडिशन किया एल्काइन में एच एक्स का। साथ ही साथ और एक एग्जांपल भी देख लेते हैं, थोड़ा सा अनसिमेट्रिकल वाला, ठीक है। कौन सा वाला लेंगे अनसिमेट्रिकल के लिए, ब्यूट वन आइन ले लें, ये रहा ब्यूट वन आइन, ठीक है, ब्यूट वन आइन हो गया ये। ये तो ऑब्वियसली अनसिमेट्रिकल है, दिख ही रहा है स्टार्टिंग से। क्यों? क्योंकि यहां पर एक हाइड्रोजन है, यहां पे जीरो है। क्या करना है, सपोज यहां पर मेरे को एच बी आर ऐड करना है, क्या करना है, एच बी आर ऐड करना है। तो जब आप एच बी आर यहां पे ऐड करोगे तो क्या होगा, पाई बॉन्ड को ब्रेक करो, किसको हाइड्रोजन, किसको ब्रोमीन दूं, सी को कि सी एच को, ऑब्वियसली इसको दूंगा bromine, that is C B R, है ना।
इस तरह से सी एच टू है ना, C H two B R, triple bond H C H था, अभी डबल बॉन्ड सी एच टू हो गया। इसका नाम क्या होगा? देखो तो इसका नाम होगा टू ब्रोमो ब्यूट वन ईन। जिनको नहीं समझा नाम उनके लिए बता दूं, चार कार्बन की चेन है, first second third fourth, second पे ब्रोमो है, फर्स्ट पे डबल बॉन्ड है, इजी इनफ टू रिमेंबर, है ना, टू ब्रोमो ब्यूट वन ईन। अब ये जो टू ब्रोमो ब्यूट वन ईन है आपके पास, ये फर्स्ट स्टेप में बन गया है। ये भी सिमेट्रिकल है कि अनसिमेट्रिकल है बॉस? ये भी अभी भी अनसिमेट्रिकल है, तो ऑब्वियसली इसमें भी आप मार्कोनिकॉफ रूल लगाओगे, इसमें भी आप मार्कोनिकॉफ रूल लगाएँगे बच्चों, दैट इज एच बी आर का एडिशन। तो क्या होने वाला है, C H three C H two. अभी वापस लगा के देखो, आपको मैं स्टेप बाय स्टेप रूल बता रहा हूँ, एकदम बचकान बच, ऐसा बच्चों ऐसा बता रहा हूँ। देखो कि ये रहा ब्रोमीन, इसके पास जीरो हाइड्रोजन है, इसके पास दो हाइड्रोजन है, किसके पास कम हाइड्रोजन, कार्बन के पास कि सी एच टू के पास, तो कार्बन के पास, तो फिर वापस से नेगेटिव पार्ट उसको ही मिलेगा, तो ये क्या बन जाएगा, C C B R B R C H three. क्या बना, विसिनल या जमाइनल? जेमाइनल। नाम क्या होगा, two comma two dibromo butane, two comma two dibromo butane. अगर मुझे इसका आयु, अ, कॉमन नेम लिखना होता, अगर मेरे को इसका कॉमन नेम लिखना होता तो मैं क्या लिखता, ब्यूटिलिडीन डाइब्रोमाइड, है ना। जो भी एल्काइल ग्रुप है, जैसे कि यहाँ पर चार कार्बन है तो ब्यूटाइल है ना, तो उसका इडीन है ना, जैसे एल्किलिडीन, जैसे इथिलिडीन लिखा था ऊपर, वैसे ये ब्यूटिलिडीन हो जाएगा। खैर ये मैं आपको हैलोजन डेरिवेटिव्स में और डिटेल में इसका नॉमेनक्लेचर सिखाऊँगा कि डाइहेलाइड्स को कैसे नॉमेनक्लेचर करते हैं कॉमन सिस्टम में। IUPAC तो आई एम वेरी श्योर आपको आ गया है, ठीक है। तो ये हुआ हमारा addition of H X to alkynes, ये अगला रिएक्शन कंप्लीट हुआ हमारा addition of H X to alkynes. उसके बाद आता है हमारा, हम्म, तो हाइड्रोजन, अच्छा ये भी मार्किंग भी देख लेते हैं। Hydrogen halides H C L, H B R, H I जो भी है, <clears throat> they are added across the carbon to carbon triple bond in two steps from geminal halides, already देख लिया हमने। <clears throat> ऑर्डर ऑफ रिएक्टिविटी हमेशा क्या होगी, H I greater than H B R greater than H C L, ये ऑलरेडी बता चुका हूँ। एज पर क्या, बॉन्ड As per bond length, as per bond length आपकी ये रिएक्टिविटी का ऑर्डर बनता है हमेशा। आयोडीन बड़ा होता है, फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, अगर हम ऐसे जा रहे हैं तो आयोडीन सबसे बड़ा होगा, सीधी बात है। तो एच आई यानी कि हाइड्रोजन और आयोडीन के बीच की बॉन्ड लेंथ डिस्टेंस बहुत ज्यादा होगा, तो बॉन्ड बहुत ही वीक है और वीक बॉन्ड जल्दी टूटेगा और जल्दी टूटने वाला जल्दी ज्यादा रिएक्टिव होगा, तो एच आई सबसे ज्यादा रिएक्टिव होगा। एच आई क्या होगा? सबसे ज्यादा रिएक्टिव होगा बच्चों, right. Okay, I think last, हाँ लास्ट रिएक्शन है आपका एडिशन ऑफ वाटर, आखिरी रिएक्शन है एडिशन ऑफ वाटर। नाउ <clears throat> अगर यही सेम चीज आप JEE के हिसाब से पढ़ते हो तो थोड़ा ये बहुत इंपॉर्टेंट, uh, रिएक्शन हो जाता है। इसको हम लोग कुचेरोव रिएक्शन बोलते हैं, नाम दिया भी नहीं है ना इस टेक्स्ट बुक में ना NCERT में, बट आपको इसके बारे में थोड़ा सा डिटेल्स वगैरह मैं समझा देता हूँ कि इसको याद कैसे करना है। बहुत टिपिकल चीज़ है इस रिएक्शन में, आप कभी भी इसमें गलती नहीं करोगे, कभी भी मिस नहीं करोगे इसको। Addition of water to alkyne, ठीक है ना, इसको हम लोग बोलते हैं hydration ऑफ एल्काइन। भाई पानी ऐड कर रहा हूं तो क्या hydration बोल सकता हूं इस बात को, बोलो हाँ या ना? ऑब्वियसली अगर आप एडिशन ऑफ वाटर कर रहे हो, जब किसी चीज में से पानी निकालते हो तो डिहाइड्रेट हो रहा है, और पानी ऐड कर रहे हो तो क्या हो रहा है, ऑब्वियसली क्या हो रहा है, हाइड्रेट हो रहा है। तो नेक्स्ट रिएक्शन हमारा है hydration ऑफ एल्काइन। क्या है? Hydration of alkyne. तो देखो आपको यार ऐसे याद कर लेना, या याद भी नहीं कर लेना, आपको सिंपल समझ में आ जाएगा, याद क्या ही करना है कि भाई hydration ऑफ एल्काइन मतलब गधे से गधे गधा बच्चा भी होगा उसको बोलूंगा कि भाई hydration ऑफ एल्काइन करना है तो वो एल्काइन बना लेगा और hydration सोच के वाटर बना लेगा। ऐसा तो नहीं बोल सकते आपके सर मेरे को समझ ही नहीं आया, मैं ब्लैंक ही हो गया। नहीं भाई, लिखा है क्वेश्चन में, लिखा होगा कि भाई hydration ऑफ एल्काइन करो, तो इतना तो कोई भी कर लेगा कि भाई एल्काइन बनाएगा पानी बनाएगा, इतना तो कर लोगे, है कि नहीं। किसमें करना है? इन प्रेजेंस ऑफ, ये इन प्रेजेंस ऑफ क्या करते हो आप, ये H G S O four के प्रेजेंस में करते हो। किसके प्रेजेंस में करते हो बताओ? H G S O four. अब एच जी क्या है? मर्क्यूरी, और एस ओ फोर सल्फेट, तो मर्क्यूरिक सल्फेट के प्रेजेंस में ही करते हो आप। किसके प्रेजेंस में? मर्क्यूरिक सल्फेट के प्रेजेंस में। अब ध्यान से देखना, ये मर्क्यूरिक सल्फेट आपके पूरे सिलेबस में, मैं इलेवन ट्वेल्थ पूरा ORGANICCHEMISTRY कंबाइंड बता रहा हूं, और कहीं नहीं आता। एकमात्र रिएक्शन है जहां पे मर्क्यूरिक सल्फेट है, मतलब मर्क्यूरिक सल्फेट दिख जाए गलती से कहीं पे एच जी एस ओ फोर, तो आंख बंद करके चिपका के आ जाओ, क्या हो रहा है? Hydration ऑफ एल्काइन हो रहा है। क्या ये बात भे-, भेजे में उतर गई सबके? क्या बोला मैंने? Hydration ऑफ एल्काइन की पहचान, उसकी कैरेक्टरिस्टिक क्या है? H G S O four. क्या मैंने आपको अभी तक के हर एक रिएक्शन की कुछ ऐसे पहचान, कुछ एक टिपिकल कैरेक्टरिस्टिक बताई है ना, कि जैसे एरो पे आपको यूवी लाइट दिख जाए तो समझना हेलोजिनेशन हो रहा है, है ना।
आपको एरो पे H B R with peroxide दिख जाए तो समझना कि एंटी मार्कोनिकॉव लग रहा है, यानी कि एल्कीन में एच एक्स का एडिशन हो रहा है एच बी आर का, है ना। तो आपको ये टिपिकल चीज ऐसे समझना है ORGANICCHEMISTRY को कि कहां पर क्या रिएजेंट है, कहां पे एरो पे क्या है कंडीशंस, ठीक है। तो उस तरह से यहां पर एग्जाम्पल आप, आप लिखोगे तो बहुत ही आसान लगेगा बच्चों आपको। अगेन यहां पर एग्जाम्पल जो है वो हम लोग लिख लेते हैं और इसको आप दो स्टेप्स में करोगे, है ना। आप सोच रहे होगे सर क्या ये सारे रिएक्शन दो स्टेप वाले ही है यार, ऑब्वियसली क्योंकि पाई बॉन्ड का इन्वॉल्वमेंट है तो जब एडिशन हो रहा है और कुछ मॉडिफिकेशन होगा सेकेंड स्टेप में तभी आपका फाइनल प्रोडक्ट बनेगा, तो इसलिए दो स्टेप्स में ये रिएक्शंस होते हैं। सबसे सिंपल अल्काइन ले लो पहले, कौन सा एसिटिलीन भाई, क्या ऐड करना है उसमें आपने, वाटर। अभी वाटर को मैं एच टू ओ लिखने की जगह पे एच ओ एच लिख रहा हूं, क्यों? क्योंकि इससे मेरा काम आसान हो जाता है ना। हमेशा मैंने बताया कि आप वाटर को एच प्लस और ओ एच माइनस के फॉर्म में ट्रीट कर सकते हो। क्या ये याद है बच्चों सबको? एच प्लस और ओ एच माइनस के फॉर्म में आप ट्रीट कर सकते हो। वाटर असल में कैसा होता है? वाटर असल में न्यूट्रल होता है, पर जब रिएक्शन हम लोग कर रहे हैं, हम रिएक्शन कैरी आउट कर रहे हैं, तो we can treat it in the form of H plus and O H minus. आप बोलोगे ठीक है, तो क्या यहां पर मेरे पास पॉजिटिव और नेगेटिव पार्ट आया? आप बोलोगे हाँ obviously sir positive negative part आया भैया, ठीक है। तो अगर मेरे पास अनसिमेट्रिकल एल्काइन होता, ये तो सिमेट्रिकल है पर अनसिमेट्रिकल होता तो मैं फिर यहाँ पर पॉजिटिव नेगेटिव पार्ट कहाँ पे लगाना है इजीली जज कर सकता था। क्यों? मार्कोनिकॉव भैया बता के गए हैं, है कि नहीं? तो मार्कोनिकॉव भैया को रोज सुबह उठ के थैंक यू बोलने का, हम्म, भगवान को प्रे करने का, बाद में मार्कोनिकॉव भैया को बोलने का थैंक यू, क्योंकि बहुत कुछ सिखा के गए CHEMISTRY में, ठीक है। तो जैसे कि C H double bond C H, तो एक को हाइड्रोजन दिया तो दूसरे को क्या मिल जाएगा, ओ एच। क्या ये बात समझ में आई? क्या करेंगे फिर वही पुराना हमारा घिसा पिटा लॉजिक, पाई बॉन्ड को तोड़ो, आजू बाजू एच और ओ एच को जोड़ो, बस यही तो किया है। इतना तो कोई भी बच्चा कर लेगा यार। आपको देखो मैकेनिज्म वैकेनिज्म नहीं भी समझ में आया तो कम से कम ये छोटे बच्चों की तरह तो अपन कर ही लेते हैं कि भाई पाई बॉन्ड हटाया और जो बोला था सर ने भाई एच है ओ एच है, बस इसको लगा दिया यहाँ पे, एक को एच दे दिया, एक को एच दे दिया, बस ये इतना तो आप कर ही लोगे डेफिनेटली। अच्छा यहाँ पे ये जो प्रोडक्ट बना है फर्स्ट स्टेप में, इसका नाम क्या होगा सोचो जरा। अगर इसका नाम विनाइल क्लोराइड था, C H two C H C L vinyl chloride था, तो C H two double bond C H O H का नाम क्या होगा कॉमन नेम में? तो क्या मैं बोल सकता हूँ इसका नाम विनाइल अल्कोहल होगा? जरा इतने, इतना दिमाग लगा पा रहे हो आप? ऑफ कोर्स, क्योंकि ओ एच है ना भाई, है ना। अच्छा इसका IUPAC नेम लिखना होता तो क्या बोलते हैं? इथेनॉल।
IUPAC लिखना होता तो क्या बोलते? इथीनॉल। क्यों भाई? क्योंकि इथीन में अल्कोहल है। अगर सिंगल बॉन्ड होता तो इथेनॉल बोलते हो, तो IUPAC में क्या बोलोगे? इथेनॉल बोलोगे। अब बोलोगे हाँ यार ये तो, ये बात तो सही है, है कि नहीं? बट हम लोग विनाइल अल्कोहल ये वर्ड याद रखेंगे, आगे बहुत काम आने वाला है, ठीक है। मतलब इस चैप्टर में नहीं, आगे ORGANIC में कई बार ये रेफरेंस इसका निकल के आएगा। विनाइल ये वर्ड को भूलना नहीं है। विनाइल क्या है बेसिकली? एल्कीन यानी कि इथीन में से जब एक हाइड्रोजन निकाल देते हो उसको हम लोग विनाइल कहते हैं। अच्छा, ये हुआ स्टेप नंबर वन। अब स्टेप टू में क्या होने वाला है? स्टेप टू में होने वाली है रीअरेंजमेंट। स्टेप टू में क्या होने वाली है? रीअरेंजमेंट। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। अच्छा, और एक चीज, स्टेप वन में मैंने क्या कहा था कि एरो पे क्या आएगा बताओ? एरो पे क्या आने वाला था? वन परसेंट, हाँ, मर्क्यूरिक सल्फेट आएगा, बट कितना आएगा? Only one percent H G S O four, एक परसेंट आएगा सिर्फ। तो ये एक percent H G S O four इसकी, इस रिएक्शन की पहचान है, one percent H G S O four. Obviously उसके साथ में आपको मिलेगा forty percent H two S O four. कितना? Forty percent sulphuric acid. H G S O four stands for, ये भी लिख के ले लो, H G S O four stands for mercuric sulphate. Mercuric sulphate ये एक सॉल्ट है ना बेसिकली, मर्क्यूरिक सल्फेट, ठीक है। और H two S O four तो सबको मालूम ही है, वो सल्फ्यूरिक एसिड होता है। ये अलग से यहाँ पे बॉक्स में एक लिख के रख लेना आपके रेफरेंस के लिए। अच्छा, यहाँ पर अब सेकेंड स्टेप में क्या हो रहा है, ध्यान से देखना। यह सेकेंड स्टेप पे हो रहा है रीअरेंजमेंट, यानी कि in the form of tautomerization. अब मैंने आपको आइसोमेरिज्म चैप्टर में, मतलब फर्स्ट चैप्टर में आइसोमेरिज्म के सेक्शन में टॉटोमेरिज्म क्या होता है ये पढ़ाया हुआ है। क्या होता है टॉटोमेरिज्म? क्या होता है टॉटोमेरिज्म बच्चों? जरा टॉटोमेरिज्म को याद करो, क्योंकि पिछले चैप्टर में किया है तो बहुत सारे बच्चों को याद नहीं। एक तो ये है कि हम जब पढ़ते थे ना, तो हमारे टीचर ने एक चीज एक बार बता दी तो फिर वो आगे बढ़ जाता था। वो अज्यूम करता था भाई एक बार बता दिया ना तुमको, अब तुमको दो साल तक याद रहना चाहिए। आप लोगों की जनरेशन ऐसी कि एक चैप्टर में पढ़ाया फिर अगले चैप्टर में फिर से पढ़ाना पड़ता है विद दी अजम्पशन की हाँ बच्चे भूल ही गए होंगे। हम्म? <coughs> ये मामले में आप लोग थोड़े इंटरनेशनल हो, तो ऐसा नहीं चलेगा भाई। हाँ? मैं हर चैप्टर में हर चीज वापस वापस थोड़ी पढ़ा पाऊंगा, तो ऐसे तो सिलेबस कब खत्म होगा आपका। चलो टॉटोमेरिज्म रिवाइज कर लें एक बार क्विकली। तो कुछ थोड़ी आपको अभी आपको भी मेहनत करनी पड़ेगी थोड़ी सी, कि एक कॉन्सेप्ट एक चैप्टर में पढ़ा तो अगले चैप्टर में आना चाहिए ना। टॉटोमेरिज्म में मैंने आपको दो कंडीशंस बताई थी, ये लिखो मत, पहले समझ लो।
कंडीशंस क्या बताई थी टॉटोमेरिज्म के लिए कि भाई पहली बात तो अल्फा हाइड्रोजन होना चाहिए, क्या होना चाहिए? अल्फा हाइड्रोजन होना चाहिए, और दूसरा क्या होना चाहिए? पाई इलेक्ट्रॉन्स होना चाहिए, यानी पाई बॉन्ड होना चाहिए। और जब अल्फा, अल्फा हाइड्रोजन और पाई बॉन्ड ये दोनों एक साथ अपना पोजीशन को एक्सचेंज करेंगे तब क्या बनेगा? टॉटोमर बनेगा। वो एक टाइप का आइसोमर है। क्या बनेगा? टॉटोमर बनेगा, जो एक टाइप का बेसिकली क्या है? आइसोमर है। तो जरा यहां देखें कि क्या यहां पर पाई बॉन्ड दिख रहा है, डबल बॉन्ड है, तो कंडीशन सेटिस्फाई हुई। हाँ, ये आपका फंक्शनल ग्रुप है, आप बोलोगे हाँ फंक्शनल ग्रुप है भाई, और ये आपका अल्फा हाइड्रोजन है, ठीक है, तो अल्फा हाइड्रोजन भी है और पाई बॉन्ड भी है, है कि नहीं? तो यहां पर रीअरेंजमेंट यानी कि टॉटोमेराइजेशन, टॉटोमेरिज्म होगा। और ध्यान से देखना, ये वाला हाइड्रोजन इधर जाएगा और ये पाई बॉन्ड इधर आएगा। ये मैंने ऐसा सिखाया था कि पाई बॉन्ड और हाइड्रोजन ऑपोजिट डायरेक्शन में जा रहे हैं। क्या हो रहा है? पाई बॉन्ड और हाइड्रोजन कहां जा रहे हैं? ऑपोजिट डायरेक्शन में जा रहे हैं। तो ये देखो OH का जो प्रोटॉन है, OH का जो प्रोटॉन है वो यहां जाएगा और ये पाई बॉन्ड यहां आएगा। ऑपोजिट डायरेक्शन में जब जाएंगे इसको हम लोग टॉटोमेराइजेशन बोलते हैं। जिनको नहीं समझ रहा है वो ये एरो पेंसिल से ऐसे बना के रखो, तभी ही आपको समझेगा। टॉटोमेरिज्म इतना इजी नहीं है, और जब आप रिवाइज नहीं करोगे तो आप चार दिन में भूल भी जाओगे। तो यहां पर हमेशा टॉटोमेराइजेशन होगा, जिससे अब आप देखोगे तो यहां पे पाई बॉन्ड आ गया। तो अब ये क्या हुआ, कौन सा फंक्शनल ग्रुप बन गया बच्चों? ये सी एच डबल बॉन्ड हो, कौन सा फंक्शनल ग्रुप है? ये तो अल्डिहाइड फंक्शनल ग्रुप है, C H three C H O ऐसा बन गया ना ये। तो विनाइल अल्कोहल से अब ये क्या बन गया, ये एसिटाल्डिहाइड बन गया। क्या बन गया बच्चों? ये बन गया एसिटाल्डिहाइड। तो यहां पर technically I started with an alkyne and ended up with an aldehyde, ended up with an aldehyde. तो इस रिएक्शन की पहचान क्या थी हमारी? One percent H G S O four first step में, और सेकेंड स्टेप में गारंटीड है क्या होने वाला है, टॉटोमेरिज्म का प्रोसेस, यानी टॉटोमेराइजेशन होने वाला है। क्या था टॉटोमेराइजेशन? कि इसका प्रोटॉन और पाई बॉन्ड जो है वो ऑपोजिट डायरेक्शन में जाने वाला है। अब ये ध्यान से देखना कि यहां पे आपने शुरुआत की किससे, एल्काइन से, और आप पहुंचे कहां पे, एल्डिहाइड पे। तो क्लास ट्वेल्थ में एल्डिहाइड कीटोन चैप्टर आएगा, वहां पर ये कहां पे यूज होगा, वहां पे उसके मेथड ऑफ प्रिपरेशन में same to same reaction copy paste करके यूज होगा, है ना। तभी भी आप लोग ऐसे ही मुंह बना के बैठे रहना कि अच्छा सर हमको तो टॉटोमेरिज्म याद ही नहीं है, हम तो गधे हैं, है ना, भले आपने पढ़ा दिया था।
तो ये चीज बार बार बोल बोल के टीचर थक जाए कि भाई अभी पढ़ लो, ट्वेल्थ में आने वाला है, boards में भी आएगा, एंट्रेंस एग्जाम में भी आएगा, तो ये चीज को प्लीज ध्यान दो भाई, क्योंकि ये यही चैप्टर, यही रिएक्शन एज इट इज ट्वेल्थ में एल्डिहाइड कीटोन में फिर से आएगा अंडर मेथड ऑफ प्रिपरेशन। तो अगर आज तुम टॉटोमेरिज्म नहीं समझ पा रहे हो या नहीं रिवाइज कर रहे हो तो बहुत ज्यादा नुकसान हो जाएगा। आई होप ये बात सबके भेजे में गई। चलो और एक रिएक्शन करते हैं, एग्जाम्पल। अब मैं इस बार अनसिमेट्रिकल एल्काइन ले लेता हूं, जैसे कि प्रोपाइन। ये ले लिया आपने, प्रोपाइन ले लिया। क्या करना है इसमें, आपको वाटर ऐड करना है, water in the form of H O H, तो ये H plus O H minus, arrow पे क्या आएगा, one percent H G S O four along with forty percent H two S O four. ये लिखते जाएँगे आप लोग। और नीट एंड क्लीन, मेरी हैंडराइटिंग देख रहे हो, प्रेजेंटेशन देख रहे हो, आई नो मेरे पास यहाँ पे डिजिटल पैड है, बट फिर भी आपकी नोटबुक में भी आपकी प्रेजेंटेशन ऐसी होनी चाहिए। आई हैव सीन स्टूडेंट्स जो ऐसा कुछ भी कचरा लिखते हैं, फिर एग्जाम के दिन खुद की हैंडराइटिंग नहीं समझ पाते, फिर बोलते सर याद नहीं आया, समझ में नहीं आया। तो भाई थोड़ा प्यार से लिख लो तो समझ में आ जाएगा। कोई घाई तो मैं कर नहीं रहा हूँ, एकदम आराम से स्लो जा रहा हूँ, बहुत प्यार से आराम से जा रहे हैं अपन, कोई किसी चीज़ की घाई नहीं कर रहे, है ना। स्टेप नंबर वन ये रहा। तो क्या करना है, नेगेटिव पार्ट किसको देना है। अब यहाँ पर अनसिमेट्रिकल है तो आपको मार्कोनिकोव रूल लगाना पड़ेगा ना। यहाँ तो सिमेट्री थी, यहाँ टेंशन नहीं था आपको। देखो यहाँ तो दोनों के पास इक्वल नंबर ऑफ हाइड्रोजन थे, कोई टेंशन नहीं था। क्या यहाँ पर हमारे पास ये देखो जीरो हाइड्रोजन है, यहाँ पे एक हाइड्रोजन है, तो किसको देंगे नेगेटिव पार्ट बच्चों, तो आप सी को देंगे, बीच वाले को, क्योंकि उसके पास जीरो हाइड्रोजन है। क्या ये बात सबको समझ में आ रही है, है ना। तो पाई बॉन्ड मैंने एक ब्रेक कर दिया, इसको हाइड्रोजन दिया, इसको OH दे दिया, इस तरह से। देखो तो वही फंडा अपनाया कि भाई पाई बॉन्ड को तोड़ो, आजू बाजू OH और H को जोड़ो, ऐसे यही। अच्छा इसका नाम क्या होगा, तो IUPAC में इसका नाम क्या हो जाएगा, प्रोपीन टू ऑल, है ना, prop one ene two ol, क्योंकि अभी सेकंड पोजीशन पे भी फंक्शनल ग्रुप आ गया तो मैं वन ईन लिख देता हूं, ठीक है, या फिर सिर्फ prop two, prop ene two ol भी लिख देता तो भी ठीक था, कोई दिक्कत नहीं, प्रोप ईन टू ऑल भी लिख देते तो भी it was fine, no issues, है ना। सॉरी, अच्छा, this was step number 1। What about step number 2? अब क्या होगा स्टेप 2 में कि इसका क्या होने वाला है, टॉटोमेरिज्म होने वाला है। अभी शायद याद आ गया होगा कि मैंने टॉटोमेरिज्म में एग्जांपल में बताया था कीटो इनॉल ट्रांसफॉर्मेशन। ये इनॉल है क्या, देखो ये इनॉल है, देखो क्या ये इनॉल। और टॉटोमेरिज्म में हमने एक्चुअली एक ही ढंग का एग्जांपल देखा था, अगर आपको याद हो तो हमने कीटो इनॉल टॉटोमेरिज्म देखा था। क्या देखा था? कीटो इनॉल टॉटोमेरिज्म, यानी कि कीटो, कीटो फॉर्म इनॉल फॉर्म बन जाता है और वाइस वर्सा इनॉल फॉर्म का कीटो फॉर्म बन जाता है। कीटो ग्रुप तो सबको आता है, याद, याद ही होगा कीटो ग्रुप क्या होता है। तो यहाँ पर टॉटोमेरिज्म होगा। अब यहाँ पर देखो फिर से यही होने वाला है क्या कि भाई इसका OH इसको मिलेगा और इसका पाई बॉन्ड इधर जाएगा। क्या ये ऑपोजिट डायरेक्शन में गए, OH का हाइड्रोजन उसको मिला और पाई बॉन्ड इधर आया, तो क्या बना देखो सी एच थ्री सी, यहाँ पर O बचा हुआ था, अब पाई बॉन्ड आ गया यानी कि O सब डबल बॉन्ड O और सी एच थ्री। ठीक है, कुछ बच्चे ये भी नहीं लिख पाते, तो जरा बता दूं भाई, देखो OH में से हाइड्रोजन चला गया तो ऑक्सीजन तो यहां बचा, एक बॉन्ड तो पहले से था, दूसरा बॉन्ड आ गया तो डबल बॉन्ड हो गया, और ये हाइड्रोजन इसको मिला तो सी एच थ्री। ये कंपाउंड का नाम क्या है? ये तो बहुत ही पॉपुलर कंपाउंड है, सबको इसका नाम मालूम है, प्रोपेनॉन। इसका नाम है प्रोपेनॉन। पर हम लोग पॉपुलरली इसको किस नाम से जानते हैं? हम पॉपुलरली इसको एसीटोन के नाम से जानते हैं, है ना। ये कीटोन फंक्शनल ग्रुप है, हम लोग इसको एसीटोन के नाम से जानते हैं। ये कीटोन फंक्शनल ग्रुप है, राइट। तो इसलिए ऐसा बोला मैंने कि भाई इन ऑल जो फॉर्म है वो कीटोन फॉर्म में कन्वर्ट हो गया। क्या ये बात सबके भेजे में गई? इनॉल फॉर्म किसमें कन्वर्ट हो गया? कीटोन फॉर्म में कन्वर्ट हो। तो ये बेसिकली क्या हुआ, this is an example, note above is an example of, above reaction is an example of keto enol transformation. क्या है? Example of keto enol transformation या कीटो इनॉल टॉटोमेरिज्म। ठीक है, तो कोई आपको कीटो इनॉल का ये पूछेगा तो इसमें बहुत सारी चीजें आपको सीखने मिली कि जो hydration ऑफ एल्काइन है उसमें H G S O four use हो रहा है, पहली बात ये उसका कैरेक्टरिस्टिक फीचर है। दूसरा, उसमें सेकंड स्टेप में टॉटोमेरिज्म होगा, ये गारंटीड है। तीसरा कि वो कीटो इनॉल टॉटोमेरिज्म का बेस्ट एग्जाम्पल है। और चौथा कि उसमें एल्काइन से आप एल्डिहाइड या कीटोन बनाने वाले हो। मैंने आपको एल्डिहाइड भी बना के दिखाया, ये रहा, और मैंने आपको कीटोन भी बना के दिखाया। आपने और एक चीज नोटिस करी होगी <clears throat> कि आपने जब ये सिमेट्रिकल टर्मिनल वाला लिया था, क्या लिया था? सिमेट्रिकल वाला टर्मिनल वाला लिया था, तो आपका एल्डिहाइड बना। लेकिन जब आपने अनसिमेट्रिकल टर्मिनल वाला लिया तो आपका क्या बना?
कीटोन बन गया। तो आपने अनसिमेट्रिकल टर्मिनल वाला लिया तो क्या बन गया बच्चों? कीटोन बन गया, राइट। और एक एग्जांपल हम लोग करेंगे इसमें, ये बहुत अच्छा रिएक्शन है, इसमें बहुत सारे एग्जाम्पल आपको करने चाहिए, तभी आपका प्रैक्टिस कंप्लीट होगा इसका। अगर सपोज आप ले लो नॉन टर्मिनल भी है और ये ऐसा है, मैंने पांच कार्बन का एल्काइन ले लिया, क्या ले लिया मैंने? पांच कार्बन का एल्काइन। इसका नाम क्या होगा? पेंट टू आइन, इसका नाम होगा पेंट टू आइन। पांच कार्बन का एल्काइन है और ट्रिपल बॉन्ड यहाँ पे सेकंड पोजीशन पे है, तो पेंट टू आइन इसका नाम है। इसमें क्या करना है आपको? वाटर ऐड करना है, एच ओ एच आप ऐड कर रहे हो, ठीक है। बाकी सारी चीज़ें तो सेम है, अभी तक आपको रट गई होंगी, यानी कि one percent H G S O four, forty percent H two S O four, बोलोगे ठीक है। अब यहां पर क्या करना है कि भाई यहां पे सिमेट्री है, यहां पे सिमेट्री है तो आप ओ एच और एच कहीं भी ऐड कर दो। तो यहां पर लेकिन प्रॉब्लम ये है कि भाई ध्यान से देखना, जब आप पाई बॉन्ड को ब्रेक करोगे, इसको ओ एच दोगे तो इसको एच देने वाले हो, राइट। तो काउंटिंग कहां से करने वाले हो? राइट साइड से, वन टू थ्री, थ्री पे ओ एच है, है कि नहीं? लेकिन अगर आप उल्टा करते, आप बोलते नहीं यार मैं इसको ओ एच दूंगा और इसको एच दूंगा, तो क्या होता? तो टू पे आ जाता, तो आपका फंक्शनल ग्रुप कहाँ आ जाता? टू पे आ जाता। तो देखो ऐसे क्वेश्चन बनते हैं और यहीं पे ऐसा लगता है आपको कि यार हाँ सिखाते वक्त जब सर ने सिखाया था बड़ा ईजी था, अब ऐसे क्वेश्चन आ गया तो आप कंफ्यूज होने लग जाते हो। तो यहाँ पर बॉस कैसे आप फिगर आउट करोगे? देखो तो यहाँ पे फंडा ये कि भाई ये सिमेट्री है, ओवरऑल मॉलिक्यूल अनसिमेट्रिकल है, ऑड नंबर है, ठीक है, पर अगर मैं अक्रॉस ट्रिपल बॉन्ड देखूं तो क्या है, देखो आपको सिमेट्री नहीं दिख रही, जीरो हाइड्रोजन जीरो हाइड्रोजन है ना, तो भाई इक्वल चांस मिलना चाहिए, OH को दोनों जगह जाने का क्या मिलना चाहिए, इक्वल चांस मिलना चाहिए। तो पहली बात तो आपको स्टेप नंबर वन में ही दो अलग-अलग प्रोडक्ट मिल गए। देखो फैसिनेटिंग है ना, ये इंटरेस्टिंग बन जाएगा रिएक्शन। और इसका ना क्वेश्चन आपके एंट्रेंस एग्जाम में बहुत सारा बनता है ऐसा क्वेश्चन, ठीक है, जहां पे आपको वो कंफ्यूज करने की कोशिश करेगा। तो पहला तो ये समझो कि आपके पास C H three C H double bond C O H C H two C H three, ये एक प्रोडक्ट बना, plus C H three C O H double bond C H C H two C H three. क्या किया मैंने ये कि भाई एक बार इसको ओ एच दिया और एक बार इसको ओ एच दिया, ऐसे मैंने दो पॉसिबिलिटी बना दी और दोनों फिफ्टी फिफ्टी पॉसिबिलिटी दी, कोई मेजर माइनर वाला गेम नहीं था यहाँ पे। क्या ये बात भेजे में गई?
पर, पर, पर अब, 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 अब ध्यान से देखना, अब जब एक बार ये बन गया, एक बार ये ऐसा बन गया 50-50, तो ये भी लिख देना 50-50, 50% ये 50% ये, ठीक है, मेजर माइनर वाला कोई गेम नहीं है, ये दोनों बन गया। अब क्या दोनों का टॉटोमराइजेशन होगा? ऑब्वियसली, और दोनों से अलग-अलग कीटोन भी बनेंगे, आप देख सकते हो, है कि नहीं। तो ये आपको ध्यान में रख लेना है कि आपको यहाँ पर हमेशा दो प्रोडक्ट मिलेंगे, एक नहीं। तो इतना दिमाग लगाना है बच्चों आपको। और जहाँ तक नॉमेनक्लेचर का सवाल है, कुछ बच्चे जो ऐसा सोच रहे होंगे कि सर यहाँ पर आप 2 पे लगाओ क्योंकि छोटा लोकेंट मिलेगा, मेरे भाई वो आपके नॉमेनक्लेचर में रूल था, वो मैंने IUPAC नॉमेनक्लेचर में रूल बताया था कि भाई मैंने ऐसा तो नहीं बोला कि थ्री ओ एच कभी बन ही नहीं सकता, ऐसा थोड़ी बोला। मैंने तो बोला था कि भाई अगर आपका दो फंक्शनल ग्रुप एग्जिस्ट कर रहा है तो आप छोटे वाले को नाम लिखते वक्त प्रेफरेंस दोगे, छोटे वाले लोकेंट को, जो कि ट्रू है, है ना। यहाँ पे मैं प्रोडक्ट बनाने की बात कर रहा हूँ, नाम लिखने की बात नहीं कर रहा हूँ मेरे भाई, ये जरा समझो। हम्म बच्चों, ओके। तो स्टेप 2 में आप बताओ कि ये दोनों का टॉटोमराइजेशन करना है मैंने, तो पहले अच्छा नाम भी लिख लें, इनका नाम भी लिख लेते हैं भाई। तो ये क्या है पहले बताओ, ये है पेंट टू इन थ्री ऑल, ये है पेंट टू इन थ्री ऑल, और ये है पेंट टू इन टू ऑल, है ना, इस तरह से। तो फर्क समझ में आया चाहिए, थ्री ऑल है और ये टू ऑल है, मतलब इसमें 3 पे अल्कोहल लगा हुआ है, यहाँ पे 2 पे अल्कोहल लगा। पर क्या ये दोनों ही इनॉल फॉर्म है? देखो हाँ, दोनों इनॉल फॉर्म है, तो दोनों का टॉटोमेरिज्म होके ये कीटोन में कन्वर्ट होंगे, ये बात भी सही है, इसको कौन ये बोल सकता है, ना बोल सकता है, है ना। तो पहला इसका, हम्म, पेंट टू इन थ्री ऑल का ले लेते हैं हम, और इसका टॉटोमराइजेशन करके देखते हैं अगले स्टेप में क्या करना है। देखो ये OH का कार्बन हाइड्रोजन इसको दो और इसका पाई बॉन्ड इसको दो, इस तरह से। तो क्या हो गया, टॉटोमराइजेशन हो गया। हुआ टॉटोमेरिज्म। क्या होगा देखो, C H three C H two C double bond O C H two C H three, agreed है ना। ओके, अभी इसी में इसका भी हो रहा है, पेंट टू इन टू ऑल इसका हो रहा है, ठीक है ना। तो इसका हाइड्रोजन इसको दूँगा, इसका पाई बॉन्ड इधर लेके आऊँगा। अब आई थिंक tautomerisation याद तो आ गया होगा सब बच्चों को जिनको याद नहीं था कि क्या हो रहा है, मैकेनिज्म क्या है। अलग-अलग एग्जाम्पल, जितने एग्जाम्पल प्रैक्टिस करोगे उतना आपका भला होगा, इतना याद रखना। क्या होने वाला है देखो, C H three C double bond O, C H two, C H two, C H three. क्या ये दो अलग-अलग कीटोन भी बन गए? आंसर इज यस। तो ये बन गया पेंटान थ्री ऑन और ये बन गया पेंटान टू ऑन। तो आपके सीईटी लेवल पे, आपके एंट्रेंस एग्जाम के लेवल पे अगर मैं बोलूं तो ये क्वेश्चन बहुत ही पॉपुलरली आएगा कि भाई पेंट टू आइन का hydration किया है, है ना, hydration किया है। अच्छा, किसके प्रेजेंस में किया है? एच जी एस ओ फोर और एच टू एस ओ फोर के। एच टू एस ओ फोर मतलब एसिड है, तो क्या ये भी एक example of acid catalyse hydration है जो एल्कीन में किया था, सेम सिमिलर? तो ये भी तो टेक्निकली, तो वो आपको ऐसा पूछ सकता है ना आपके एंट्रेंस एग्जाम में, the products formed from acid catalyse hydration of pent two yne are option A pentan two one, option B pentan three one, option C both of the above, option D none of the above. Answer क्या आएगा? Both of the above, both A and B, है ना। ऐसा सवाल आपका बनेगा बच्चों, और ऐसा क्वेश्चन कई बार आया हुआ है और काफी कॉमनली आता भी है। तो ये चीज को ध्यान में रखना है कि आपको मैकेनिज्म, सिर्फ जितने मैंने मैकेनिज्म, जिसने जैसा मैंने आपको तरीका समझाया कि भाई स्टेप नंबर वन में ये करो, इस बॉन्ड को ब्रेक करो, यहाँ पे ये लगाओ मार्कोनिकॉव रूल के हिसाब से, स्टेप नंबर टू में टॉटोमराइज करो, बस इतना ध्यान में रखोगे सारे के सारे क्वेश्चन आपके सॉल्व हो जाएँगे, कोई टेंशन नहीं। अब जरा टेक्स्ट बुक की भाषा देख ले क्या बोलता है भाई। एल्काइन में वाटर ऐड करा, ये जो बना अल्कोहल, इनॉल जो बना वो देखो, ये इनॉल है क्या, देखो डबल बॉन्ड है, ओएच है, इनॉल है। आप बोलोगे हाँ, इनॉल जनरली अनस्टेबल होता है, इसलिए क्या बन जाता है। अच्छा, अनस्टेबल नहीं होता तो tautomerisation की जरूरत क्या पड़ती, ऑफ कोर्स। और क्या बन जाता है, कार्बोनिल कंपाउंड। कार्बोनिल में क्या क्या आता है हमारा, एल्डिहाइड या फिर कीटोन, एल्डिहाइड या फिर कीटोन आ जाता है, है ना। तो alkynes react with water in the presence of 40% sulphuric acid and 1% mercuric sulphate to form aldehydes और कीटोन्स। ये बात समझ में पूरी तरह से आ गई। एग्जाम्पल मैंने आपको इथाइन का भी दे दिया, और tautomerisation करने के बाद उसका क्या बना, ethanal. IUPAC name of acetaldehyde is ethanal, तो पता है सबको, आई होप सो। दो कार्बन की चेन और एल्डिहाइड का सफिक्स इज, दो कार्बन की चेन यानी कि इथेन, एल्डिहाइड का सफिक्स यानी कि अल, तो इथेनल।
है ना। मैं दो दो नाम लिखता हूं, कॉमन IUPAC, कॉमन IUPAC। कुछ घोचू ऐसे भी होंगे जो सोचेंगे कि ये इसी कंपाउंड का ये दो नाम कुछ अलग ही है। भाई एक कॉमन है, एक IUPAC है। हाँ, मुझे कभी-कभी डर लगता है कि कभी ऐसे किसी बच्चे को कहीं मिल गया, कोई पूछ भी लूंगा ना कि बता इस कंपाउंड का नाम क्या है, तो वो बोलेगा एसिटाल्डिहाइड इथेनॉल, क्योंकि रटा हुआ है। हाँ, तो इतना तो दिमाग लगा लेना कि भाई सर ने एक कॉमन नेम लिखा है और एक IUPAC नेम लिखा है, ठीक है बच्चों। तो सारे रिएक्शंस हमारे कंप्लीट हो गए ALKYNES के। आखिरी चीज ऑब्वियसली क्या है हमारी, यूजेस है। तो इथाइन यानी कि एसिटलीन जो है वो इथेनॉल बनाने के काम आता है, एसीटोन बनाने के काम आता है, अभी देख लिया ऑब्वियसली, है ना। दूसरा, it is used in the manufacture of polymers, polymers बनाने के काम आता है, जैसे कि plastics, synthetic rubber, synthetic fibre वगैरह। पॉलीमर्स नाम का एक चैप्टर है क्लास 12 में, डिटेल में उसके बारे में हम लोग पढ़ते हैं वहां पे। फिर आर्टिफिशियल राइपनिंग, और एक चीज थी जो आर्टिफिशियल राइपनिंग में यूज हो रही थी, इथिलीन। इथिलीन भी हमने पढ़ा था इसके पहले, एल्कीन्स का जब यूजेस पढ़ रहे थे हम लोग तो इथिलीन भी पढ़ा था, वो भी आर्टिफिशियल राइपनिंग में यूज हो रहा था। ये मैंने पिछले सेशन में पढ़ाया हुआ, इसके पहले वाले सेशन में पढ़ाया हुआ है। और ऑक्सी एसिटिलीन, सबसे इंपॉर्टेंट यूज यही है, क्या? ऑक्सी एसिटिलीन फ्लेम किसमें यूज होता है? ऑक्सी एसिटिलीन फ्लेम, है ना। वो अपने घर पे ग्रिल रिपेयर करने वाले एक अंकल आते हैं ना, वैसा एक जो गरीबों का आयरन मैन होता है, गरीबों का टोनी स्टार्क, ऐसा एक वो लेके फिर वो स्पार्क लेके वो मेटल को ज्वाइन कर रहा होता है, जो स्पार्क निकलती है, है ना, वो बेसिकली वेल्डिंग प्रोसेस होता है। क्या होता है? वेल्डिंग प्रोसेस, ठीक है। तो welding basically means melting the metal and then joining. हाँ, मतलब ऐसा आप में से किसी के कोई फैमिली मेंबर या रिश्तेदार वेल्डिंग का काम करते हैं तो मैंने ऐसा गरीबों का आयरन मैन बोल दिया तो बुरा मत मानो, वो जोक था, वो खराब जोक था बट था। हाँ, तो वेल्डिंग का मतलब basically the process of, uh, melting of metal and joining it, ठीक है। तो ऑक्सी एसिटिलीन फ्लेम वहां पर यूज होता है। ऑक्सीजन और एसिटिलीन का कॉम्बिनेशन से very high temperature is achieved. Oxygen और एसिटिलीन के कॉम्बिनेशन से क्या होता है? Extremely high temperature is achieved. तो ये हुआ आपके यूजेस ऑफ ALKYNES. तो यहाँ पर हमारा एल्केन, एल्कीन, एल्काइन तीनों पार्ट पूरा कंप्लीट हो जाता है। लास्ट पार्ट बचा है, जैसा मैंने कहा था कि सिर्फ एरोमेटिक, तो वो एक और सेशन अपने को एरोमेटिक करने में लगेगा, कंप्लीट हो जाएगा पूरा का पूरा। वास्ट चैप्टर हाइड्रोकार्बन, एंड हम मैंने आपको पूरी मतलब जियो जो बेसिक्स ऑफ ORGANIC है वो करा दी, और हाइड्रोकार्बन टेक्निकली क्लास 11 का पूरा ORGANIC इसमें खत्म हो जाता है। तो हमारा अगले सेशन में जब एरोमेटिक एक बार कंप्लीट हो जाए जैसे ही, तो हमारा पूरा का पूरा ORGANIC डन 11th का, ठीक है। उसके बाद आगे हमारा फोकस रहेगा 12th के ORGANIC पर, फिर सीधा ORGANIC आएगा 12th में, एच डी ए है ना, अल्कोहल, फिनॉल, ये सारा आएगा उसमें, एसिड्स, एक एक फंक्शनल ग्रुप का एक एक चैप्टर आएगा, पॉलीमर्स, अमाइंस वगैरह।
तो बी मेंटली प्रिपेयर्ड कि भाई आपका ORGANIC खत्म होने आया है। तो I hope सारे लोग प्रैक्टिस कर रहे हैं प्रॉपरली, राइट। चलो।